हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का DRDO MTS एग्जाम। इसमें हम लोग प्रीवियस ईयर का हमने यहाँ पर पेपर ले रखा है और यहाँ पर हम लोग जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस करेंगे। इसके आगे फ्रेंड्स हम लोग प्रैक्टिस सेट्स भी करेंगे जनरल अवेयरनेस के। इसके पहले आपके लिए मैंने मैथ्स के और साथ में रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट्स अवेलेबल करवाए थे, जिसमें कुछ क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर से लिया था, कुछ क्वेश्चंस आपके नए थे जो आपके होने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट प्रोबेबल इस तरह के क्वेश्चन बनाए गए थे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और वीडियो में आगे चलने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करिए, और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लीजिएगा। इसके अलावा आप सभी लोगों के लिए फेसबुक पेज का ग्रुप है, टेलीग्राम चैनल है और साथ में व्हाट्सएप ग्रुप भी एक है, आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में गिवन है। चलो देखते हैं यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन। एक रिक्वेस्ट आप सभी से है कि जब भी आप क्वेश्चंस करना डीआरडीओ के, हमेशा आप जो इंग्लिश वाला हो उसका वर्जन उसको आप ज़रूर देख लिया करना है। देखो क्या हुआ था इस बार, यूपीएससी का पेपर हुआ था 2020, 2020 वाला, उसमें एक क्वेश्चन तो ऐसा था जिसमें हिंदी का जो ट्रांसलेटेड था पूरी तरह से गलत था। ठीक है, कभी-कभी मैं आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे और दिखा रहा हूँ, ये देखो क्वेश्चन यहाँ पर है। अब इसमें आप हिंदी वाला ध्यान से पढ़ो। पृथ्वी के वायुमंडल में निम्नलिखित में से किसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ कमी आ जाती है? और यहाँ पर देखो आप, कंटिन्यूअसली डिक्रीजेज विथ हाइट, मतलब ऊंचाई बढ़ने के साथ लगातार घटता है, कंटिन्यूअसली डिक्रीजेज। अब इन दोनों को कैसे आप समझोगे? यहाँ से अगर आप पढ़ के आंसर करोगे ना, आपका आंसर गलत होने के चांसेस होंगे। इसलिए आप अंग्रेजी इंग्लिश वाला जो सेंटेंस रहेगा उसको आप ज़रूर पढ़ लिया करना। कभी-कभी पेपर जो होता है ना ट्रांसलेटेड होता है, उसमें हिंदी अलग से टाइप नहीं किया जाता है, इंग्लिश पर टाइप करके उसमें हिंदी जो होती है वो ट्रांसलेटेड ऑटोमेटिकली उस ऑटोमेटिकली उसमें आ जाता है। तो इस वजह से दिक्कत होती है जो हिंदी मीडियम या हिंदी वाला पढ़ करके सेंटेंस आंसर करने की कोशिश करते हैं। तो मेरा एक सजेशन आप सभी से है, आप लोग इंग्लिश वाला वर्जन ज़रूर पढ़ लिया करना, उसके बाद आंसर करना। चलो देखो यहाँ पर first question, which of the following does not belong to physical environment. और ये जो बता रहा हूँ मैं आपको ना, बेसिकली आपको या कह सकते हैं कि बिल्कुल जनरल अवेयरनेस के लिए आपको फॉलो करना है इसको स्ट्रिक्टली। बाकी मैथ्स और रीजनिंग में चल जाएगा, वहाँ पे दिक्कत नहीं होती है इंग्लिश या फिर हिंदी वाले पार्ट से, फिर भी आप पढ़ लिया करना। तो which of the following does not belong to physical environment, यानी इनमें से किसका जो संबंध है फिजिकल एनवायरनमेंट यानी भौतिक पर्यावरण से नहीं है। भौतिक पर्यावरण बेसिकली एनवायरनमेंट आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है, जिसमें सराउंडिंग्स, ठीक है, में जो कुछ भी आपको घेरे हुए है, जो कुछ भी, ठीक है, जो कुछ भी सिचुएटेड है आपके चारों तरफ सराउंडिंग्स में, that is the environment. जैसे लिथोस्फीयर हो गया आपका, एटमॉस्फेयर हो गया, हाइड्रोस्फीयर हो गया आपका, बायोस्फीयर हो गया आपका, ठीक है। अब यहाँ पर देखो सी वाला ऑप्शन हेमीस्फीयर। बेसिकली हेमीस्फीयर जो होता है, जैसे आपका ये पूरा अर्थ हो गया, इसके आधे भाग को जो इसका हाफ पार्ट होता है, कोई भी आप ले लो पार्ट, ये आपका नॉर्थ पोल, ये आपका साउथ पोल हो गया, इसको हम बोल देते हैं नॉर्थ हेमीस्फीयर और इसको हम बोल देते हैं साउथ हेमीस्फीयर। नॉर्थ हेमीस्फीयर की तरफ यहाँ पे देखिए ये होता है कर्क रेखा और यहाँ पे होता है साढ़े तेईस डिग्री में साउथ में मकर रेखा। ऐसे यहाँ पर होता है आर्कटिक वृत्त, यहाँ पे होता है अंटार्कटिक वृत्त। इसे हम देख लेंगे बाद में जब क्वेश्चन आएगा तो, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो आपका हेमीस्फीयर है ये आपका भौतिक पर्यावरण से संबंधित नहीं है। तो right answer is the C. Next देखो आप, an example of a solution of liquid in solid is, यानी ठोस में तरल के विलयन का एग्जाम्पल है, उदाहरण है ठोस में तरल के विलयन का। अगर आप यहाँ पर ध्यान से भी देखो, इसमें देखो एक गैस होता है एक, इसमें भी गैस या जो, जो डस्ट पार्टिकल होते हैं, ठीक है, या फिर जो स्मोक के पार्टिकल्स होते हैं, इसमें भी नहीं होगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा जेली, ठोस में तरल के विलयन का उदाहरण। इसको मैं अलग से आपको करा दूंगा, solid solid, solid liquid, solid gas, liquid gas, ठीक है, जितने भी एग्जाम्पल्स होते हैं ना मैं आपको अलग से करवा दूंगा, उसे आप देख लेना। देखो फ्रेंड्स, अब मुझे नहीं पता कितने लोग इस बात को आप देख रहे होंगे, क्योंकि बहुत सारे जो लोग होते हैं ना, अब कहीं से आपको पीडीएफ मिल जाता है और आप लोग उसे पढ़ने बैठ जाते हैं। देखो होता क्या है ना, आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है पहले आपको ये पता होना चाहिए। आपके पास ह्यूज मटेरियल तो होता है, लेकिन जो आपकी एग्जाम के लिए काम की चीज़ है, ठीक है, वो आपको पता होना चाहिए। आप बहुत कुछ पढ़ लिया आपने, लेकिन आपने सिलेबस ही नहीं देखा, क्या पढ़ना था आपको, आपको वही छूट गया थोड़ा बहुत। क्वेश्चंस कहीं से भी उठा के पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखो आप लोग, कौन सी मेमोरी अस्थाई और स्थिर, मतलब स्टेटिक और नॉन वोलेटाइल दोनों होती है। ये हो गया आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये आपकी जो होती है अस्थाई और वोलेटाइल होती है, ठीक है, यानी इसको हम बार बार मिटा सकते हैं, वापस से लिख सकते हैं। कैची मेमोरी आप सभी जानते हैं, जहाँ पर कुछ पार्ट या जो भी हम वर्क कर रहे होते हैं तो इसके अंदर स्टोर होता है और इसी से आपकी जो स्पीड होती है प्रोसेसर की वो मिलती है आपको। ये भी आपका नॉन वोलेटाइल होता है, सॉरी सॉरी वोलेटाइल होता है।
बायोस, ये भी आपका ऑप्शन गलत होगा। रीड ओनली मेमोरी, जैसे आपका हार्ड डिस्क हो गया वगैरह, या जो कंप्यूटर का आप कह सकते हैं जो मदरबोर्ड वाला पार्ट हो गया, ठीक है, तो ये आपका स्टेटिक होता है, नॉन वोलेटाइल होता है। जब आप सिस्टम ऑफ कर देते हैं उसके बाद भी ये आपका डेटा स्टोर होता है। बेसिकली इसको ऐसे हम समझते हैं ना कि जो हमारा मेमोरी वाला पार्ट सिस्टम हमने ऑफ कर दिया उसके बाद भी वो डेटा उसमें फीड है, सेव रहेगा, वो हमारा होता है नॉन वोलेटाइल, स्थिर, स्टेटिक। और जो सिस्टम ऑफ करने के बाद डिलीट हो गया, ठीक है, तो वो हमारा होता है नॉन वोलेटाइल, सॉरी वोलेटाइल, जैसे आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी हो गया। ऑपरेटिंग सिस्टम आप लोग थोड़ा सा समझते रहिएगा। एक इसमें होता है ना एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, आप लोगों में से जिसको भी पता हो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का, मुझे आप एक एग्जांपल बताओ जल्दी से। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर तो है लेकिन उसका एक एप्लीकेशन होता है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, ठीक, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, एम एस पेंट, ये सभी आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल्स होते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ओएस, ये सारी चीज़ें आपको पता रहना चाहिए। एच टी टी पी क्या होता है, एच टी टी पी एस क्या होता है। आपसे हमेशा सलाह दी जाती है कि आप लोग जहाँ पे ये लिखा हो ऐसे भी लिखा होना चाहिए, ठीक। ये वाला यू आर एल आप यूज क्या करिए, न कि इसको। ऐसा क्यों बोला जाता है, यहाँ पे एस लिखा हुआ है, एस का मतलब होता है सिक्योर, ठीक है। फिर देखो यहाँ पर आप लोग, under the constitution of India who are the ultimate sovereign, संप्रभु, इसका हिंदी मतलब होता है संप्रभु। कौन है भारत के संविधान के अंतर्गत परम संप्रभु कौन होता है, ठीक है, यानी जिसका स्थान सबसे ऊपर होता है। तो जनता, भारतीय जनता, भारत के संविधान है तो भारतीय जनता, इंडियन पीपल, ठीक है। सीधे सीधे यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड वाला बी। फिर देखो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, दोबारा तो पूछेगा नहीं, लेकिन नीति आयोग को आपको पता रहना चाहिए। जैसे नीति आयोग में क्या पूछ सकता है आपसे कि इसके वर्तमान सीईओ कौन है, जैसे अभी अमिताभ कांत है, इसके वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है, इसके अध्यक्ष कौन होते हैं, अध्यक्ष होते हैं आपके भारत के प्रधानमंत्री, ठीक है। ये सब चीज़ें होती हैं। उसके बाद कुछ इंडेक्स होते हैं, जैसे कि जो आपका इनोवेशन इंडेक्स होता है, ठीक है, या प्रतिस्पर्धा सूचकांक होता है, एक नवाचार सूचकांक हो गया इनोवेशन इंडेक्स, तो ये नीति आयोग जारी करता है। इसी तरह से कुछ इंडेक्स जो कि नीति आयोग जारी करता है, या फिर जो इसका फुल फॉर्म, तो इसका फुल फॉर्म नहीं पूछेगा वैसे, ठीक है, national institution of transforming India.
तो 2014 में जैसे ही नई गवर्नमेंट बनी थी, मोदी गवर्नमेंट, तो उसमें ये उनकी तरफ से डिक्लेरेशन किया गया था, घोषणा किया गया था वहाँ पर कि हम जो है नीति योजना आयोग के स्थान पर, योजना आयोग आपका प्लानिंग कमीशन आपका 1951 में गठन हुआ था इसका, और इसका प्रमुख कार्य था पंचवर्षीय योजनाओं को तैयार करना। इसके बाद आपका NDC, national development corporation, Bharat Vikas Parishad, उसके द्वारा अनुमोदन किया जाता था, संसद के पटल पर रखा जाता था यहाँ पर, और उसके बाद फिर पंचवर्षीय योजनाओं को लागू किया जाता था। लेकिन अब यहाँ पर पंचवर्षीय योजना को समाप्त करके उसकी जगह पर नीति आयोग एक मतलब लॉन्ग टर्म जो है एक वहाँ पे योजना बनाई जाएगी, और इसे जो है भारत का थिंक टैंक दिया गया नाम इसको, ठीक है, याद रखिएगा। अगर अगर आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछता है कि भारत के थिंक टैंक के रूप में जाना जाता है तो नीति आयोग, एन आई टी आई आयोग। तो 2015, 1 जनवरी 2015 से योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग काम कर रहा है, ठीक है। तो प्लानिंग कमीशन आपका यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर बी। देखो फ्रेंड्स, एक एक क्वेश्चन में जो भी रिलेटेड फैक्ट्स होंगे, यानी क्वेश्चन आपका तो कोई रिपीट तो होगा नहीं, तो जो भी आपको रिलेटेड फैक्ट्स बताए जाते हैं ना उनको आप बिल्कुल कहीं नोट डाउन कर लीजिए, या फिर अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप कोशिश करिए इसको आप एक दो बार और सुन लीजिए, वीडियो को देख लीजिए। देखो दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन आपका है, poverty in India is measured through one of the following criteria. Bharat में गरीबी का मापन निम्नलिखित में से किस मानदंड के द्वारा किया जाता है? आवास में कमरों की संख्या, intake of the calories, education level of the family, number of family members. एक देखो आपका जो एच डी आई इंडेक्स जारी किया जाता है, ग्लोबल लेवल पे होता है ये, तो इसमें जो होता है ना आवास, शिक्षा, कई चीज़ें देखी जाती हैं। लेकिन भारत में जो गरीबी का मापन होता है, पावर्टी का मापन होता है, इसमें कई सारी समितियां बनाई गई थी, जैसे आपका तेंदुलकर समिति हो गया, इसी तरह से दो तीन समितियां और बनाई गई थी। फाइनली जो वहाँ पर डिसाइड हुआ था, पहले हुआ था जो लास्ट में अभी आया था गरीबी मापन करने के लिए, आपने देखा होगा पर डे इतने रुपए इनकी इनकम होनी चाहिए या फिर मंथली इतना होना चाहिए। उसके पहले जो है कैलोरी के आधार पर मापन करने के लिए वहाँ पर एक बनाया गया था कि इस तरह से हम गरीबी का आकलन करेंगे, ठीक है। याद करना आप, याद रखना इसको आप कैलोरी ग्रहण के आधार पर, बाकी इनके आधार पर नहीं होता है गरीबी का मापन। अगला क्वेश्चन है, भारत के attorney general, attorney general of India is appointed by the प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, president of India, home minister.
इसको हिंदी में बोलते हैं महान्यायवादी, भारत के प्रथम विधि अधिकारी, अटॉर्नी जनरल। इसके अलावा एक सॉलिसिटर जनरल भी होते हैं, ठीक है। इसी तरह से राज्यों में एजी होते हैं। तो भारत के जो अटॉर्नी जनरल होते हैं इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत सरकार का जो पक्ष होता है ना, कोर्ट में जाकर के उनका पक्ष रखना होता है, विधि सलाह विधिक सलाहकार होते हैं अटॉर्नी जनरल। आप लोग कमेंट करके ये बताइए हमें कि वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है और किस नंबर के हैं, ठीक है, कौन से वे हैं। इसके अलावा सॉलिसिटर जनरल का नाम आप सभी को पता होना चाहिए। सॉलिसिटर जनरल से पूछता नहीं है, तुषार मेहता है, ठीक है। तो बिल्कुल आपको पता होना चाहिए ये सारे क्वेश्चन। कभी-कभी आपसे ऐसा पूछ सकता है कि ये अपना त्यागपत्र किसको देते हैं, तो भी आपका राइट आंसर यही होगा, भारत के राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर, the toxic metal associated with the Minamata episode is. Minamata की घटना हुई थी जापान में, जहाँ पर आप सभी जानते हैं कि वहाँ पर मछलियाँ मर गई थी पानी के अंदर। हुआ क्या था, उस पानी में पारा या फिर पारद या इसी को मरकरी बोलते हैं, एकमात्र ऐसा मेटल धातु होता है जो कि लिक्विड फॉर्म में, द्रव अवस्था में पाया जाता है। तो पारा की वजह से ये मीना मा-, मीना माता जो बीमारी फैली थी, ये पारा के पानी में घुलने की वजह से मछलियाँ मर गई थी। जापान में ये घटना आपकी घटित हुई थी। इसी तरह से कैडमियम, ये भी आपसे पूछ सकता है, इटाई इटाई रोग। आर्सेनिक का आप लोग बताएंगे, आर्सेनिक की मात्रा कहाँ पे ज़्यादा घुली हुई, भारत में कहाँ, किस राज्य में आर्सेनिक की जो मात्रा है पानी में घुली हुई ज़्यादा मिलती है, किस राज्य में, आपको भी ये बताना है। कुछ क्वेश्चन दोस्तों जब आप गूगल पे सर्च करते हैं ना, तो आपको रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस उसमें और मिल जाते हैं। थोड़ा सा आप लोग कोशिश किया करिए, कुछ क्वेश्चन जो आपको बताए जा रहे हैं या फिर मैं आपसे पूछ रहा हूँ तो उसको आप लोग ज़रूर एक बार गूगल कर लेना। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे आप लोग, milkiness observed on passing carbon dioxide through lime water is due to the formation of. Lime water C A O calcium oxide, इसमें जब हम सी ओ टू को पास करते हैं तो यहाँ पर कुछ बनता है, आपको वही बताना है, जिसकी वजह से जो सोल्यूशन होता है वो मिल्कीनेस दूधिया हो जाता है। तो यहाँ पर किसका फॉर्मेशन होता है, C A C O three, calcium carbonate, C A C O three, ये हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन देख लो आप लोग यहाँ पर, और यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन हम इसको ले रहे हैं, इसके बाद बाकी के क्वेश्चन हम करेंगे अगले वीडियो में। निम्नलिखित में से क्या अर्धचालक है? Which of the following is a semiconductor. Semiconductor आप लोगों में से किसको पता है? जल्दी से आप लोग कमेंट करिए। सेमीकंडक्टर बेसिकली होता क्या है, इसका जो रेजिस्टेंस होता है ना टेम्परेचर के साथ डिक्रीज होता है तेजी के साथ, यानी जो अर्धचालक होते हैं इनकी जो कंडक्टिविटी होती है सेमीकंडक्टर की, कंडक्टर और जो इंसुलेटर होते हैं उनके बीच में होती है, ठीक है। लेकिन जब इनको हम थोड़ी सी एनर्जी दे देते हैं तो इनकी चालकता कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। आपके एलईडी ये सभी आपके सेमीकंडक्टर से बनते हैं। सेमीकंडक्टर को हम लोग सेमी मेटल्स भी बोलते हैं, उपधातु, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या क्या हैं, कौन कौन से हैं? सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, गैलियम हो गया, ठीक है। इसके अलावा गैलियम आर्सेनाइड बनाते हैं, ये, ये भी आपका बनता है अर्धचालक से। तो ये आप कुछ एग्जाम्पल्स इनको याद रखिएगा, सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम, ठीक है, ये सभी आपके होते हैं सेमीकंडक्टर। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी क्वेश्चन करते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much, thanks for watching.